हाय फ्रेंड्स, मैं Sarika, welcome back to my channel. Friends, बारिश का सीज़न चल रहा है और बहुत अच्छी बारिश भी हो रही है। इस टाइम पे आप कोई भी कटिंग अगर लगा लेते हैं किसी भी प्लांट की तो बहुत ही आसानी से लग जाती हैं और उनकी सक्सेस रेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि इस टाइम पे आ, मौसम जो ऐसा होता है कि मॉइस्चर भी रहता है इस टाइम पे और आपकी कटिंग में मॉइस्चर बना रहता है तो वो बहुत जल्दी ग्रो हो जाती हैं। तो चलिए हम आज इसी टॉपिक पे बात करते हैं कि हम जब कटिंग ग्रो करते हैं तो ऐसी कौन सी गलतियाँ करते हैं जिसके कारण इतने अच्छे सीज़न में भी कटिंग कई बार ग्रो नहीं हो पाती हैं। तो इसी टॉपिक पे बात करेंगे और आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक और सब्सक्राइब तो आप ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ क्राइस्थेमम की कटिंग मैंने लगाई थी, बहुत जल्दी ग्रो हो जाती हैं बारिश में cuttings हमारी। तो चलिए देखते हैं कि हम क्या गलतियाँ करते हैं। सबसे पहले तो जब हम cuttings ग्रो करें तो कटिंग को शार्पली काटना है। ये देखिए मैंने ब्लेड से काटा है और अगर आप ब्लेड वगैरह यूज़ करते हैं या शार्प चाकू यूज़ करते हैं तो सैनिटाइज़र लगा करके करिए, इससे क्या है फंगस नहीं आ पाएगा। और नीचे से नोड आपके होने चाहिए, नोड होंगे वहीं से रूटिंग स्टार्ट होती है। साथ ही आप अपनी कटिंग की सारी पत्तियाँ हटा दीजिए, क्योंकि ज़्यादा पत्तियाँ रहती हैं तो भी कटिंग ग्रो नहीं हो पाती है, क्योंकि पत्तियाँ उसकी एनर्जी लेती रहती हैं। तो दो चार पत्तियाँ आप रखेंगे इतना काफ़ी होगा। ये बोगनवेलिया की कटिंग है और यहाँ पर रोज़ कटिंग है। अगली गलती हम ये करते हैं कि हम cuttings को उल्टी सीधी लगा लेते हैं। ज़्यादातर हमारी रोज़ की कटिंग में ये दिक्कत होती है कि हम एक साथ काट के अलग-अलग रखते जाते हैं और उन्हें कैसे भी लगा देते हैं, तो इसके कारण से भी गलती हो जाती है कि हमारी कटिंग सक्सेस नहीं हो पाती है। तो इसके लिए आप इनमें निशान लगा के रख दीजिए। इसके बाद अगली गलती ये है कि जब हम कटिंग लगा देते हैं तो थोड़े दिनों में इसको बार-बार निकाल निकाल कर देखते हैं कि रूटिंग तो नहीं हुई है, लेकिन जब रूटिंग होगी तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा, न्यू पत्तियाँ निकलती हैं, ग्रोथ होने लग जाती है। तो थोड़ा cuttings के लिए हमें पेशेंस रखना पड़ता है। यहाँ देखिए रोज़, और यहाँ पर भी मैंने कुछ cuttings लगा के रखी हैं, मेरी तो सारी cuttings ही ग्रो हो चुकी हैं। तो साथ ही जब आप कटिंग लगाएं तो कोई ज़रूरी नहीं कि आप उसमें रूटिंग हार्मोन लगाएं, आप उसमें एलोवेरा जेल या फिर हल्दी का पाउडर या उस या फिर आप उसमें दालचीनी का पाउडर भी लगा करके उसे आप लगा सकते हैं कटिंग। तो बहुत जल्दी कटिंग ग्रो होती है, फंगस भी नहीं लगता है। ये देखिए यहाँ पर मैंने एक डब्बे में तीन चार कटिंग ग्रो कर ली है और ये बहुत अच्छे से ग्रो भी हो गई हैं। और जब आपकी cuttings ग्रो हो जाए तो फिर उन्हें आप अलग-अलग पॉट में शिफ्ट कर दीजिए, क्योंकि एक साथ ढेरों कटिंग फिर बढ़ नहीं पाती हैं, ग्रोथ नहीं ले पाती हैं। तो इसके लिए आपको अलग-अलग इनको रिपोर्ट करना पड़ता है। तो बस फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, बाय।